स्वागत है एक बार फिर आप सभी का और इस बार हम कवर कर रहे हैं सीए फाइनल फाइनशल रिपोर्टिंग की और टी पी फॉर नवेंबर ट्वेंबर ट्वेंटी फॉर बढ़ाई हो दोस्तों इंस्टूट ने कोई मेजर नई कुश्चिन इसमें इंकॉर्परेट नहीं कि ट्वेंटी कुश्चिन है जिसमें से 10 mcq अभी अपन सॉल कर लेंगे उसके अलावा बचे होगे तैसमें से चार कुश्चिन नहीं बागी छे एस रिपीट आप पास्ट आटीप मटीप स्टडी मटीरियल कुश्चिन है सिर्फ नहीं नहीं कुश्चिन जो है वो अपने को स्मार्च इचियर फॉलिंग इंफर्मेशन और रिवन्यू ट्रंजक्शिन का है क्या क्या कुश्चिन टूद यर इंडिट थरीफस मार्च टू तू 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 सेवन दिया है आपके फिनांचल स्टेट्मेंट 2007 के है यानि आपका फिनांचल यर शिक्स सेवन है जिसके 2000 देखो डेट पर दियान देने का फाइदा इसका मतलब कि इसमें फिनांसिंग कॉंपोनेंट शामिल होगा क्योंकि लंबा समय बात प्यमिंट होने वाले आपन देखते हैं क्योंकि पेबल बाद में दिया हुए राइट आपको दियो यह 80,000 तो यह कॉस्त हो गई है कस्ट मतलब तीन महीने में प्रोड़क्ट रिटर्न कर सकता है कस्टमर पोरे पाई से वापस ले सकता है आगे का गया है फर्स्ट ऑक्टोब 2006 दी आज नो रिलाइबल एविडिएंस डिगाइडिंग दे लाइकली हुट अफ दे रिटर्न प्रोड़क्ट बाय कस्टमर मतलब ऐसा है दोस्तों इंडेज 115 कहता है कि सेल विट राइट टो रिटर्न के केस में क्या करना है अगर आपके पास एविडिंस है जो उससे यह प्रूव होता है कि जांसिस प्रोड़क्ट रिटर्न आने के कम है यानि रिफंड लाइकली है तो आप रिविन्यू बुक कर लो अलग से बुक करना पड़ेगा जित्य की इन्वेंटरी की कॉस्ट है माइनस दे कॉस्ट टू रिटर्न बैक्ट गुड्स अधर आपका गुड्स के उपड़ से कंट्रोल नहीं है तो यह कंसाइन्मेंट सेल जैसी है यह स्टॉक्ट कस्तमर जैसे इन्वेंटरी बुक्स में देखेगा यह 115 का प्रोविजिन आगे देखते हैं क्या है प्रड़क्ट उस नॉट रिटर्न बाइदर कस्टमर बिफोर 31 डिसेंबर 2006 क्या घुमा के बोला है नॉट रिटर्न मतलब भी है उसने एक्सेप्ट गल लिया वदाई है यह से लोगी एंड सो दर राइट तो इस माना जाएगा क्योंकि इसमें प्रैंस कॉंपोनें अब सवाल पूछ लेंगे यह कि शायद आप से रिवेन्यू कभी बुक करना चाहिए और उसके बेसिस पे अपने को डिस्कुशिन करना पड़ेगा अभी मज़े की बात है कि यह पॉइंट पड़ा इसके बेसिस पे क आपको शुरिटी नहीं आ जाती है नहीं कहां ले जाएंगे एक्स्क्यूज मी चलिए तो बाइं वाइन वाटमांट दरेवेन्यू डिवेन्यू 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 रिए इसका मतलब इच्वड आपन और इतना समय दिया गया है तूटल आपको यहां पे दिया गय और इसका मतलब आंसर होना चाहिए रिवेन्यू बुक होएगा 31 डिसेंबर अब यह ऑप्शन तो यहां पर देंगे यह पहली गलती फर में इतनी खराब हालत हैं इंस्टेडियूड की कुछ भी नया बनाते हैं तो गलती करी देते हैं कि यह तो ठीक है छोटी मुटी गलती है यह फर्स नहीं है 31 डिसेंबर होगा ऐसी और भी गलतिया करी क्या नहीं कोश्चिन में अभी डिस्क करेंगे छोड़ ऑपन इसकी बात कर और रिवन्यू कित्ता बोगएगा सीधी सी बात है वन लाग रुपीस और जिम्पल रीजन कि वन लाग 21,000 इस इंक्लूजिव तो आप दो साल का अगर हटा दोगे इसमें तो यह एक लाग क्याश प्राइस के पराबर आ जाएगा तो उस सेंस में भी आपको ऐसी ट्रिक भी कभी कुश्य नहीं हो भी समझ नहीं है तो ऐसे भी देख लेना कि भी या वन लाग 21,000 टू तू तो लानत है तो अपने को फि लॉजिकल है पर यह जुगार है सेकेंड वाट विल भी थी फिनांस इंकम डूबी रेकनाइज इस्पेक्ट तू सेल्स इन 2006 सेवन आप इंकम बुक कर रहे हो 31 डिसेंबर पे कित्ते की पुक कर रहे हो वन लाग रुपीज की आपकी इंट्रेस्ट इंकम कित्ती है 10 में और आपने इंकम बुक करिए 2006 में तो आपको स्विफ त्री मन्स की इंकम बुक करना होगी तो यह हो जाएगी ट्वेंटिफेंट मज़े की बात है कभी आपसे यह पूछते ना कि 2007 में क्या इंकम हो गईगी आपको क्या बोलना होता कि या देखो सेवेंटी वाइंड इ 10 परजेंट आप समझ गए मैं इसा क्यों बता रहा हूं आपको नहीं तो घड़ पड़ जाएगी माप चलिए वाट विल बीड़ेट रेट रिसीवल ऑन तरी पर्स मार्च 2007 अगें सेल्स मेड़न फर्स्ट अक्टोब टू थू थापकी वन लाग रुपीज की क्रेडिट से से ले इस पर 2500 का भी आज बुख हुआ है तो 1,2500 आगे देखते हैं फॉर्थ क्वेश्चन भी है रेवन्यू तो भी रेकनाइज इन दे यह विद बी लिमिटेड यह अगले पॉइंट से रिलेटेड होगा अभी अपन दी लिमिटेड की बात कर रहे हैं 1 जुलाई 2005 डी ब 2021 जुन टूताओजंड यह शुरू हुआ 2005 से खतम होगा यह 31 जून 2007 तो यह 31 जून 2007 तो डेट होती नहीं है जीवन में कभी बट कोई बात नहीं यह एसी चोटी मुटी घल्तिया आइफार के पर में करते रहते हो वहयात बनाते पर है चल भाहयादख दुटी चोटी घल्ति तो तौजन सेवन होवेवर इफ दिसेल अफ द प्रोड़क्ट तो भी लिमिटेड 60 तौजन यूनित इन तो यूर पीड इंडिंग 30 जूम तो तौजन सेवन तो टीक है वही है इसकी सेलिंग प्राइज सो रुपए है पर कंटिंगेंट है या वेरियेबल बोलते है ना वेरियेबल कंसिडरेशन है वेरियेबल कंसिडरेशन इस डिपेंडेंट ओन कि आपको टोटल सिक्स्टी तौजन यूनिट्स इन टू यर्ज लेने है अब यहां पर टू यर गया है जुलाइट टू तौजन फाइव से जून टू तौजन सेवन ठीक है ना वेटा अपना प्राइंजल यह कौन सा यह द्यान रखना है सिक्स सेवन यानि हम इसके पीच में कहीं फसे हुए है हमारा शुरू हो रहा है फर्स्ट एपरेल टू तौजन शिक्स पे और खतम हो रहा है थर्टी फर्स्ट मार्च टू दौजन सेवन पे यह अपना पीरिड है यह जून इसके बाद आएगा 30 जून तो आप बताहिए अब इस केस में रिवेन्यू कैसे सब्सक्राइब करते हैं तो आगे इंफर्मेशन दी हुए है सेल्ज ऑफ गुड इन नाइन मन पीरिड आपको चाहिए तो इस टाइम लाइन मना लो और इस टाइम लाइन में आप बोल दो शुरूआत हुआ है कब वन जुलाइफ फाइफ थर्टी फर्स्ट मार्च सिक्स थर्टी फर्स्ट मार्च सेवन और थर्टी है जून सेवन ठीक है सेल अफ गुड्स फॉर नाइन मन पीरिड टू तू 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 यह बोल रहे हैं कि दिस वॉल्यूम वाज नॉट एक्स्पेक्टेट तू चेंज आप बताहिए कि अगर बीस हजार आपने नाइन मंस में बेच हैं तो ट्वेंटी फॉर फिफ्टी थ्री ताउजंड एक्स्पेक्टेड है विच इस लेस देन सिक्स्टी ताउजंड आप बोल सकते हो कि जो सौ पर यूनिट अभी अपन बेच रहे हैं प्राइस वही एक्स्पेक्टेड प्राइस हमारे टोटल अभी तक सेल नहीं होएं फॉर्द एयर इंडिस साल में सेल होएं थर्टी फाइव और विके तो 55 होगा है बेस्ट ऑन करेंट अर्डर एस्टिमेट वस रिवाइस्ट अन आउट इस एस्टिमेटेड कि टोटल सेल्स तो यह पीरिड विल बिल बिल बी मोर दैं 60,000 उनिट तो हमारे एक्सपेक्टेशन चेंज हो गया है यहां पर आपने सेल्स कित्ते से बुक करी होगी सौ यानि यहां पर आपको क्या करना है भले आपको पैसा सो रुपे से मिलाए यह कैश आईए आपके पास क्योंकि अभी भी 60 एक्सीड नहीं हुआ है आपका रिव 25,000 इंटो 90 होता है आपका 31,50,000 माइनस 2,29,50,000 रिवेन्यू होगा आपका क्या पूच्छन क्या पूचा है देख लेते हैं what will be the revenue to be recognized in 5-6 in respect of sales 5-6 पूचा है तो 5-6 में हमारे 20,000 यूनिट भीगे है एड़ रेट वंडेड ही बुक करना है तो 20 लाग होगा और what will be the revenue recognized in 6- सेवन तो 29,50,000 अपन निकाला ही हो जाएगा चाहिए दोस्तों चलो के scenario 2 पर आते हैं तो यह पूरे question का revision आपको देखना है अगर तो आप क्या कर सकते हो YouTube पर भी 115 का revision वीडियो लिया है अलागे वह एक quick revision है आप उसको cover कर से हैं उसमें 115 पूरा cover हो जाता है इस तरह के questions अतरनाक थे वो थी November 23 के और November 23 का paper भी बहुत टेपिकल आया था तो अगर same logic लगाए तो November 24 में हमें उमीद हैं कि चीज़ें सब कुछ ठीक टाग रहे है चली हाला कि जैसे है C.A. freshly qualified 20,000 की नौकरियों में तिक्कतारी ये भरुसा नहीं हागी इंस्टूट क्या करेगा अभी उन मुद्दो को छोड़ा अपन त्यारी करते हैं एक भी पास हुआ तो मैं होगा That's the attitude XYZN Company is an audit firm. During this audit the firm is facing difficulty in accounting of following transactions and seeks your opinion. A. Limited has established a defined benefit pension plan for his eligible employees. A. Limited ने क्या create गया है The balance sheet of A. Limited on 31st March 2007 currently includes estimated net liability on 31st March 2006 यानि ये opening हो गया ये closing हो गया अगर 6-7 का हुआ तो amounting to 18.75 करोड अब सबसे पहली चीज समझना दोस्तों 31st March 2006 पे आपकी net liability दी हुए है 18.75 करोड अब सबसे पहली चीज समझना दोस्तों 31st March 2006 पे आपकी net liability दी हुए है 18.75 करोड ठीक है जीरो लिख दिया एक्स लिख दो कोई बात नहीं following matter of the plan to the plan for the year ended 31st March 2007 is given come on let's see what it says estimated current service cost advised by actually 6 crore तो इस पीरिट की यह नहीं की 2006-07 की current service cost 6 crore है ठीक है 2007 a paid contribution of 7 crore into the plan and charge this amount as operating expense यह गलत कर दिया यह expense नहीं है भाई यह तो असेट है असेट बढ़ना था तो सेवन करोड रुपीज अपने plan में contribution दिये और यह इस तारीक पर हुआ है सब्सक्राइब अन्युल मार्केट इल्ड और ही क्वालिटी कॉर्परेट बॉंड और फर्स्ट अपर्स्ट अपन यह मान रहे हैं कि हमारी प्लाने सेट्स पे भी एट पर्सेंट मिल रहा है और जो हमारी हैं इंट्रेस्ट इ Casa 18.75 26 होता है डिमिकेर अधिस डाइंडी में क्या क्या घला करते हैं टिशी होते हैं इंट्रस्त कॉस्स करें तो अब इससे आप यह निकाल सकते हो कि यह आपका opening प्लस CSC प्लस net interest माइनस प्लान असेट में जो आपने इंवेश्मेंट किया है opening आपका net है तो current service cost इस साल के और प्लान असेट माइनस करके net interest करोगे तो इससे क्या आजाएगा आपकी closing liability जो आना चाहिए चलो 18.75 प्लस 1.6875 प्लस 6 माइनस 7 19.4 375 आनी चाहिए थी तो यह जो difference है यह actuarial loss आना जाएगा योगी net liability बढ़ रही है आपकी उमीद करता हूँ यही सब MCQ में पूछा नो benefits have been paid यह दिया हुआ है कि क्या outflow कुछ भी नहीं चलिए what is the amount of net adjustment to be made in statement of profit and loss for 6-7 with respect to defined benefit pension plan तो यह net adjustment क्या बुचा है तो करचा क्या बुखोएगा CSC क्रचा बुखोगा और interest क्रचा बुखोगा यह 6 है यह 1.6875 है यह आपको टोटल खर्चा बुख करना है 7.6875 लेकिन आप अल्रड़ी साथ का घर्चा बुख कर चुके हो बहले ही गलत बुख किया है तो .6875 का expense और बुख बाएगा तो यह हमारा क्या होना चाहिए था net adjustment to handle अब इन्होंने क्या बुलाई what is the amount of net adjustment to be made in statement of profit and loss for 6-7 in respect of defined benefit pension plan साथ करोड आड़ेड वाग to profit for the year 2000 एक बार interest देख लेपन ने सही निकाला है सब कुछ calculation सही है न ओपनिंग अपना कितना है दोस्त 18.75 18.75 into 8% oh my god what did I do श्या एक भी फिगर मैच नहीं हो रहा था यह क्या हुआ यह 8% 1.5 बड़े फिगर ले लिया पन ने तो यह 1.5 के कारण यह वाल्यू चेंज हो जाएगी यह चेंज हो जाएगी 1.5 फ्लस 18.75 यह परसेंट ले लिया था इसलिए कड़ पड़े होई चलो गई शे दे रहा है दुरूस्ता है 26.25 माइनस से 19.25 आजी है वही क्लोजिंग लाइबिलिटी तो जो आपका एक्चुरियल लॉस होगा 20.5 आएगा 1.25 आपको टोडल करचा कित्ता बुक करना चाहिए था यहां पर सिक्स प्लस 1.5 यह इस साल का आपका खरचा है सेवन पॉइंट फाइफ जीग बुक कित्ता क बुक हो जाना चाहिए नेट 0.50 करोड आपका बुक होएगा अंसर गया हो जाएगा सेवन नो सिक्स नो फाइफ नो फिफ्टीन नो तो क्या है यह यह एक बड़ा करेक्शन कर लोग यह 0.5 करोड होगा एफ और की जाये हो है तो वो गीन लॉस अभी अपनने निकाला है 1.25 अब यह तो अलग कुश्चिन लग रहा है अंठवा तो इसके लिए नेक्स पड़ते हैं वाले है लो हेलो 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 हाई फस्टेप्रेल 2000 क्याम अलुम दो एक्स लगा दिया तब यह एक एक्स लगाते है यह लिमिटेट कंप्लीट इंस्ट्रॉक्शन अवर नॉन करेंट है जिसकी लाइफ 20 साल है कॉस्ट अफ चॉंस्ट्रॉक्शन वर रेकनाइज इन प्रॉपटी ब्लांट इक्विप्में देप्रिशेट इप्रिशेट अप्रॉप्रेट सब सही चाल रहा है यह लिगल अब्लिगेशन तो रेस्टोर दसाइट अन विच नॉन करेंट असेट है जानि ट्रीफर्स मार्च ट्रीफ यानि 20 साल बात यह थिए स्टिमेट पॉस्ट इस्टोरेशन वर्क अन 2020 चॉन थिस 2.5 करोड तो हमें गया चाहिए प्रेजिये प्रेजिये वाल्यो आफ दी आरेस्ट अब्रेटर्स अब्रेटर्स अब्रेशन अब्रविजिये यह माच 2001 तो यह आपका फिर्स्ट यर कटम हो रहा है 2001 जो जारे फिस्ट यह न प्रोप्रियर अन्यूल यह आपकी प्रोप्रोंट आपकी ृप्रोंट गारिस स्थेय्ट इस चाहिए तो यह चौन गरेंगे तो बहुत बढ़िया 0.78 और यह क्या हो जाएगी असेट की कॉस्ट में एड हो जाएगी असेट की कॉस्ट में एड हो जाएगी तो आपको यह प्रोविजिन बनाना पड़ेगा कब फर्स्ट एपरिल टू जीरो एक्स जीरो और टू एक्स एक्स जीरो जो भी है उदर आपको पीपी में क्या करना पड़ेगा यूवलाप टू आड इस फिर आपका जो भी पीपी है इसमें पॉइंट सेवनेट आड हो जाएगा तो इसका इफेक्ट क्या होगा जो आपका इसमें एक तो depreciation आपको बढ़ाना पड़ेगा किते से 0.78 डिवाइड बाइड वाइड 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 इत्ता सब क्यों निकाल रहे है अपन बढ़ ले देना question में पूछ के आ रहे हैं वही निकाल लेंगे वो प्रोविशन जो जाएगा वापका 0.78 प्लस आपक the amount of adjustment to be made in retained earning on account of restoration provision oh my god retained earning में हमें क्या impact देना है यह बड़े आपश है what will be the amount of one year's unwinding of discount on account of restoration unwinding of discount जो हैगी वो किस पोईगी 0.78 पर यह 6 परशेंट यह तो अभी निकल जाएगा यह कित्ता है 0468 यह होग्या अब आप देखिए अपने को रिदेंडर निंग में क्या एट्चेस्पेंट करना पड़ेगा restoration provisions के करना तो आप देखनी हमें हमें ideally क्या करना है तो सबसे पहली बात आपने प्रियोरल को कि यह व्योरल में क्या जाना चाहिए एप्रिसियेशन जाना चाहिए कित्य का अपने निकाला था शायद जी हां सब्सक्राइब का नहीं पॉइंट सेवने डिवाइट वाइड वैड़ेट इस निप्रिशेट वह वह था अपने डिवाइड वैड़ेट विएड का तक रच्चा बूक होना था हर साथ जबकि प्योरल में हमने एक्च्छल में डेबिट कित्ता कर दिया पॉइंट वन्टू फाइफ करोड डेबिट किया है प्लस हमें अन्वाइंडिंग ऑफ इंट्रेस्ट को भी डेबिट करना था जो अभी आपने निकाला पॉइंट जीरो फॉर सिक्सेट तो यह तुभी डेबिट होना है और यह रिवर्स होगा डेबिट पॉइंट जीरो ट्री नाइन टू पर करा रहा है यह एड्जेस्मेंट आपको फाइनली एरेंड पर करना है यहां पर पूछा जाना चाहिए था यह पूछ रही अगया तो यह एंड पर इतना एड्जेस्मेंट हो क्योंकि यहीं मानेंगे इस साल के सारे एड्जेस्मेंट करने के बादे ठीक है तो दोस्ता चाहो आजाओ अब इंडेस्वारा इंकम टैक्सिस्मेट एक्स लुमिटेटेक इंडियन कम नहीं है विच ओंसर फ्री ओल डांड विथ क्यारिंग वाल्यू ऑफ 10 लाग विच इस नॉट डेप्रिशेटेट फॉर टाइक्स पर्पर्पर्स बट इस इंडेक्स फॉर इंडेक्सेशन पर कित्ती सारी बजेट में बात हुई और उसका कुश्चन यहां अभी यूपीएस एंपीएस स्कीम की बात हो रही है पेंजन का कुश्चन आगया तो चलो रेलेवेंट चीज तो पूछ रहें मजिद्दार इंडेक्स वाल्यू एंड फेर वाल्यू अप सच लाइंड इस 15 लाइंडेक्सेशन अगर इंकम टैक्स मिलता है इसके तो 15 लाइक इसकी वालिए फेर वाल्यू भी पंदाल है टैक्स बेस के एक्स यजी इंटेंट्स तू सेल इट एज पार्ट आफ स्लम सेल अब बिजनेस एवेंच्वली अफ्टर उसे दोस्तों कि अगर कभी कई पॉटिकुलर असेट के मॉल्टिपल टैक्स बेस या मॉल्टिपल फ्यूचर टैक्स रिट हो सकती है क्योंकि उसक इसमें मैनेजमेंट का इंटेंशिन मैंटर करेगा कि आप उसे कैसे यूज करोगी और उसके अकॉर्डिक्स करोगी अपन क्लास में करते हैं इंफाक्ट सेम एग्जामपल लेते हैं स्लम सेल वाले तो यहां पर आप से पूजा क्या गया है अब यह एंसी क्यों नहीं है अगर आप इंडिविजुली बेच होगे तो बेनिफिट मिल जाए तो आप से स्रुफ टैक्स बेस पूछाए तो आप क्या गरोगे दोस्तों इस केस में आपका टैक्स बेस क्या हो तो अब देखो कुश्चन नहीं क्या बूजाए अगर अगर अपन देखें वाट विल भी टैक्स बेस और मेजरमेंट ऑफ टैक्स इफ और यह नहीं पूछाए कि यह आप इसके ओपर टैक्स किता बनाओगे क्या तो अभी अपन लिखते हैं टैक्स बेस किता होगा तो यहां पर दासी हो टैक्स पूछा नहीं है पर सुल्यूशन में दिया है आप भी इंफर्मेश इसका मतलब हमारा जो डिवेंस है तेंपर डिफरेंस वोसी होई इस इस तो सेल दे लैंड इंडिविजुली एंड नौट अन स्लम बेस तो फिर उसकेस में यह लैंड क्या टैक्स बेस होगा अब इंडिविज्वली बेच रहो तो यह इन्वेस्मेंट प्रापरटी या पी लेगे और टैक्स बेस्टा हो जाएगा बटा रंद रहाए क्यों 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 कि वाट इस दो टैक्स बेस्ट इस पर शेट टैक्स बेस इस पर अब बन सकता है प्रोवाइद आपके पास टैक्सिल फ्रॉपिट सेया अप इसको ध्यान कर एक्स इस्ट्लाशिपाइब इस लांड इस इंविश्मेंट प्रॉपटी एंटेंज तो इनिविज्वली नौट न नौटन श्लम पीसिस अच्छा थीक है तो यह फुद बोल रहा है वह आले को इस ग्यान दिना निया यह इंविश्म्ट बोल रहा है कि बहु कि क्यारिंग अगर कम होता है तो हम बोलते हैं असेट के इसमें यह इससे टीटिया बनेगा असेट में क्यारिंग जाता होता है तो टीटिया अचले एक्स लिमिटेट फॉलोज और इवालुएशन इसका इस पंद्रा हो जाएगा बट रिवालुएशन मॉडल है तो क्यारिंग 20 यहां जो डिफरेंस यह साथ का होगा पर यह टैक्सिबल टेंपरेल डिफरेंस होगा और यह OCI से डीटियल बनेगा क्योंकि रिवालुएशन में जाता है तो इससे आपको सम्झाना यह यह यह जाया नहीं यह उस रिवालुएशन में तो आप देख लीजेगा रिपीट कुश्च्छन है क्योंकि इसलिए मतलग यह भी रिपीट कुश्च्छन एग्रीकल्चर का एपल और चैट्स का यह भी रिपीट कुश्च्छन एंदेस्टेन का यह नया लिखा हुआ थैं 30 ज़ास माँ डूजन गुण टूजन वान इसलिए है आनी के इस रिपीट का क्रिवा दो यह सर शर्याइशन एक कर बहुच्छ जरीए तो आप और गर मुटिटोरी इस दिर्ग टोड़ ज को से लिए तो आप रिडरीश्टुरिंग था कोश्च्छन है अग लिए टु कि प्रेजेंट वैल्यू से रre君वरेबल अमन्ट वैल्यू inite can फर अगी जुरुप प्लैन बना रागए री इस्ट्रुक्चिरिंग कॉस्ट अवि लगी न ही कुमिट्मिन्ट आया लगाऊंगा इसकी केपासिटी 10% बड़ा दोगा जिससे मेरा ओवरॉल रिवेन्यू पर एरक्राफ बढ़ जाएगा उससे आगे याके मुझे उमीद है कि मैं ज्यादा पैसे बना पाऊंगा पर अभी ऐसा प्लान है मैं एक्चुल में सीटे बदली नहीं तो अभी जो एरक् कमांड भी चेंज हो जाएगा क्योंकि क्यापटलाइज होगी वो कॉस्ट कुछ खर्चे बुक होंगे यह सब इंकर होने के बाद फिर अब आप देख सकते होगे आपके रिवाइज बेनेफिट क्या होंगे और रिवाइज फ्यूचर कैस्ट लोज आप्टर फ्यूचर के कैश फ्लूच को बेशिस पहले है दूसरी बात रिश्ट्रक्चर रिंग दो दरगी होती है और एक रिश्ट्रक्चर कॉस्ट लगती है जिसको हम खर्चा पर इस्ट्रक्चर के बात कर रहे के रिमेइन इंग्लाइटी एर से मैंनेजमेंट अप्रूव बजेट अन तू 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 नौ जाएगी और उसके 1 साल बात से फायदे शुरू जाएगे तो नॉर्मली दोजार दो में ये कॉस्स लगने के बाद आप इंपेर्मेंट चेक करो गया अगर तो रियेस्टिमेटेड कैश्फ लोस से करो कि फॉर्मल बजेट्स है विन प्रिपेर्ट फॉर्टी यहर्स तो 31 मार्च 2004 यानि कि यह 1 से 4 तक क्योंगे 3 प्रियर्स जीरो ग्रोथ रेट इस अजिए उम बिकॉस कंडिशन्स आर कॉंपेटिटिव और एक्सेक्टेड तो फ्यूचर कैश्फ लोस के आपको इस्टिमेट दिये हुए अभी अपन खड़े है 31 माच 2001 में तो अगला साल यह 8 साल की हमारी अचेट की लाइफ बाकी है तो 8 साल के cash flows with restructuring without restructuring को बनेट cash flow without restructuring 870 EXrail दनेट cash flow with restructuring by the amount of restructuring कोस्ट भाईया विच्टe अविजया estápi cash flow ज्यादा होना चाहिए ते पर first year में कम क्यों है यह को हैं 1st year में 3 unbelievable half उत त्पाइड साइब रुप है कि हमारा cash सब्सक्राइब करते हैं चलो ठीक है कि यूचर कैश फ्लोज आप इन डिस्कांटेट एड़ एड़ परसेंट क्योंकि फ्यूचर कैश्प्लो में इंफ्लेशन नहीं है तो डिस्कांटिंग रिट भी रियल रेट लिया होगा घ्र वह मतलब नहीं है पन चार पर सिंप्लिसिट आपको यह सब क्यांकुलेशन तर्टीबस मार्च 2001 से करना है तो आप इस पर इसकांटिंग अगर करोगे तो आप कितने समय का प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर एट फॉर परसेंट बट ओनली फॉर वन यह क्योंकि यह सवाल यह कि मैं कौन से वाले कंसिडर करूं वित या आपको बुलाएं लॉस निकालिये जब रिस्ट्रक्चरिंग कॉस्ट रेकर नाईज हो चुकी है फिनाइंचल स्टेट्मेंट ऑफ टू तू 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 हो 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 इस केस में तो फिर हमी क्या करना पढ़ेंगे यह वाले क्याश्लो से बस इसमें एक करिया हुआ है ना उस क्यारिंग मांट वसेड में आपको दोस्तों है लू कि लाइक फिफ्टी ताउजन रुपीज का रिस्ट्रक्चरिंग प्रोविजन माइनस करना होगा क्यों क्यों क्योंकि नॉर्मल लाजिक है दोस्तों कि अगर कोई भी असेट के उपर कोई प्रोविजन बना होता है तो इंपेर्मिंट चेक करते हैं हम प्रोविजन को माइनस करके नेट असेट के कैरिंग अमांट को कैरिंग अमांट तो मैं आपको इसका सिल्यूशन बताऊंगा आचाओ 15th question यह देखिए तो इन्होंने यह निकाल दिया कि वह यह वित रिस्ट्रॉक्चरिंग में 4% प्रेजेंट वैल्यू से फ्यूचर क्याश्प्रोस की प्रेजेंट वैल्यू आभी 6514 प्रोविजन फॉर रिस्ट्रॉक्चरिंग कॉस्ट हो गया है तो इन्होंने कहा है 6514 आपका वैल्यून यूज है अस्यूमिंग यह रिकवरेबल अमांट है लेकिन जो सीजीव का क्यारिंग अमांट है वो 65,000-3,50000 जो प्रोविजन अल्रड़ी ग्रिए और क्योंकि क्य कॉश्चिन में आगे आपको यह दिया गया है कि बताओ रिस्ट्रॉक्चरिंग कॉस्ट का रिकॉर्ड नहीं हुई है 2001 में तो क्या है तो तो सीदीजी बात है फिर हम यह वाले क्याश फ्लोस की प्रेजेंट वाल्यू के बेसिस फे 65,000,000 के क्यारिंग मांट को प्रेंट को चलो दोस्तों बहुत बढ़ी है तो यह एक और आपका कुश्चिन हो ज्यादा है 15 जो नया है इंडांजिबल सेट का रिपीड कुश्चिन है हाला कि इसमें थोड़ा सा इंफर्मेशन प्रेजेंटेशन आप देख लेना 17 का कुश्चिन है से थोड़ा हर डिफरेंट है पर सिमिलर कुश्चिन अविलिबल है तो एक बार मैं आपको बता देता हूं क्या है 1st October 2001 गांधी जी आने वाली है एक दिन बाद एक स्वाइल इंडेट कंप्लिटेट कंस्रक्शन आप पावर जनरेटिंग इसलिटी टोटल कॉस्ट वस्टो करोड और फिसलिटी वस्केपिल इसलिटी नहीं पर कोई लाइबल इसलिटी नहीं लेकिन एक स्वाइल इसलिटेशन वर कंडुक्टिंग बिजनेस इन्वार्मेंटल फ्लेंटरी मैनर तो रिस्टोर सिमिलर लैंड इवन अप्सिंस अफ सच रीगल रिक्वार्मेंट तो एक कंस्ट्रक्टिव उब्लिगेशन है तो उसे भी गंजिडर किया जाएगा यानि कि वहां विरागे लॉग नी बोलता पर हम बहुत ही नेक इंसान है तो हमें इसा करेंगे डिरेक्टर इस्टिमेटेड कॉस्ट ऑफ रिस्टोरिंग लान इन फॉर्टी यर्स टैंग चालीस साल बात की प्राइस पे एक क्रोड रिसकांटिंग रेट पांच परसेंट होगा तो आपको 5% से डिसकांट करना है तो वन करोड इंटो 0.142 के अल्कुलेटर से निकालूंगा तो यह आ जाएगा 0.142 वात दर्वाग शुआंग अव दी अबाव इवेंट विल बी रिपोर्टे इन दे फिनांशल स्टेट्मेंट अव एक्स-वाई एक्स-वाई एक्स-व वाल्यू जो आपने लिए इसको आपको असेट की कॉस्ट माइट करना पड़ेगा दो पूरूंग और डेप्रिसियेशन फिर आपको 6 महीने का क्या करना पड़ेगा इस पॉइंट 142 पे भी लगाना पड़ेगा ठीक है बस इत्ता से गंसेप्ट है आपन यही से कुश्चि लिए से दिखा देता हूं खुडा देखें और क्या खत्म अब तो सबसे पहले आपको तीन चीज़ें यहां पर करनी है प्रोविजिन दो करोड का असेट उसमें प्रोविजिन आइड करना है तो नुमबर वन असेट टू करोड प्रोविजिन होगा तो डेप्रिसियेशन इंटरस्ट होगा ब्याज जुड़ेगा और उसकी क्लोजिंग वैल्लिव आई यह सारी चीज़ें आपको यहां पर दी गई है चलो होगा आप देख लीजेगा क्याल्पिलेशन बस है उसमें यह वाला कुश्यन भी रिपीट है अब इसमें है एक चीज मैं आपको बता इक्जैम में लिखना जरूरी एक इंसालेटेट फिनाइंचल का कुश्चन फिछले तीन कैलेंडर यह से हर बार एंटीपी में आ रहा है बस आई टीपी में नहीं आए ता बागया बस एक्जैम में आपकी यह समय लो नुमंबर जो 20 में आएगा नहीं तो में 25 में तो पक् इस देविल लीस्टू अधर पार्टीज तो भी आप पी और क्यू दोनों हाथ मिला रहे हैं कैसे हाथ मिला रहे हैं कॉंट्रैक्ट्ट्ट्र अरेंजमेंट करें तो पांच पी के पांच क्यू के तो दो बच गए लेकिन यूनिलेटरी में कॉर्ट डिसिजिजन आगे रमें इन टू फ्लोर विल यूंट ली मनजगें अलड देशिजन इन इस पोर्ट यू अगे तो डिसीजन इस टू फ्लोर मस्ट बी अनिमस्ली अग्रीट्ट टो थे लिंट्रीट लू लिमिटेड विल शेर नेट प्र वाइट टू अट अट बोला यह इंट आप आप बोलोगे जो पांच फ्लॉर पीके हैं यह उसकी बुक्स में पीपी आएगी यह इन्वेश्मेंट प्रॉपर्टी डिपेंडिन ने को जोएंट वेंचर नियोंगी इसमें आपना अपना डिशियन ले रहे हो दो फ्लॉर के लिए डेफिनिटली यह जॉइंट अरेंजमे में यह जॉइंट वेंचर होगाँ तो जब आपका नेट सटाथ होता है तो यह जांट होता है मुझा ऑइस्मिंग इस बेडर वहीकल क्यों कि आपको जाद होगा अपने लाघ्वेंच कारते थे तोनों कंडिशन पूरी होनी चीए एक भी नहीं तो जॉइंट आपरेशन इसमें एक कंडिशन तो प्रूव हो रही है नेट असेड में शेर लेकिन सही वाहिने में देखो ना तो कुश्चन में यहां लिखा नहीं है कि सेपरेट लीगल एंटिटी क्रियेट करिया यह सेपरे क्यों क्यों क्योंकि मैंने मेरी तरफ से एक्स्ट्रा आपको बुलाएं एक्जाम में लिख देना अज्यूमिंग इडिस क्रीटेट वेहिकल यह सेपरेट वेहिकल जाती है और क्या चाहिए आपको नुवंबर 24 के लिए अब समय आ चुका है कि एक सुपर टोंडिट कुश् बैंक नुवेंबर 24 के लिए बहुत ही जल्द आएगी मेड 24 जैसे ही होगी more or less पर अबिसी बाते 10% चेंज आपको देखने को मिलेगे विश्यू आल वेरी बेस्ट वर एक्जाम स्टे क्नेक्टेट और अभी तक सब्सक्राइब नहीं है तो आगरी तक वीडियो देखा है तो सब्सक्राइब तो करना बनता है थैंक यू वेरी मच वाई